पाठ आठ, संज्ञा और संज्ञा के विकार। संज्ञा संसार की हर वस्तु, व्यक्ति, स्थान अथवा भाव को एक नाम दिया गया है। वे सभी संज्ञाएँ हैं, जैसे गरिमा, सुरेश, आगरा, दिल्ली, पंखा, चटाई, सुंदरता आदि। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, स्थिति, गुण अथवा भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक। एक, व्यक्तिवाचक। जो शब्द किसी विशेष एवं निश्चित व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु का बोध कराते हैं, वे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे गंगा, दिल्ली, भारत, चीन, नेपाल, महाराणा प्रताप, कुतुब मीनार, रामचरितमानस आदि। दो, जातिवाचक। जो संज्ञा शब्द एक ही प्रकार के प्राणियों, वस्तुओं या स्थानों का बोध कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे अध्यापक, लड़की, देश, नदी, पुस्तक, फूल, शहर, पेड़ आदि। तीन, भाववाचक। जिन संज्ञा शब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण दोष, भाव, दशा, अवस्था, स्वभाव आदि का बोध होता है, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बुढ़ापा, मिठास, बचपन आदि। अंग्रेज़ों के प्रभाव स्वरूप कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं। क, द्रव्यवाचक, जो संज्ञा शब्द ऐसे द्रव्यों या पदार्थों का बोध कराते हैं जिनसे अनेक वस्तुएँ बनती हैं, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सोना, चांदी, दूध, तेल, लोहा, लकड़ी आदि। ख, समूहवाचक, जो संज्ञा शब्द किसी समूह या समुदाय का बोध कराते हैं, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सभा, कक्षा, सेना, टीम, भीड़, दरबार आदि। भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। भाववाचक संज्ञाएँ पाँच प्रकार के शब्दों से बनाई जा सकती हैं। क, जातिवाचक संज्ञा से, ख, विशेषण से, ग, क्रिया से, घ, सर्वनाम से, ड़, अव्यय से। क, जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। जातिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक, भाववाचक। संज्ञा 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 संज्ञा। ता प्रत्यय जोड़कर मनुष्य, मनुष्यता, पशु, पशुता, मित्र, मित्रता, शत्रु, शत्रुता, दानव, दानवता, मानव, मानवता। त्व प्रत्यय जोड़कर देव, देवत्व, नेता, नेतृत्व, बंधु, बंधुत्व, हिंदू, हिंदुत्व, ई प्रत्यय जोड़कर मजदूर, मजदूरी, चोर, चोरी। पन प्रत्यय जोड़कर अन्य, बच्चा, बचपन, बाल, बालपन, शिशु, शैशव, पंडित, पांडित्य, बूढ़ा, बुढ़ापा, इंसान, इंसानियत। ख, विशेषण से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। विशेषण, भाववाचक संज्ञा, विशेषण, भाववाचक संज्ञा। आई प्रत्यय जोड़कर अच्छा अच्छाई, ऊँचा, ऊंचाई, चौड़ा, चौड़ाई, गहरा, गहराई। ता प्रत्यय जोड़कर वीर, वीरता, कायर, कायरता, कुशल, कुशलता, एक, एकता, मधुर, मधुरता, लघु, लघुता। ई प्रत्यय जोड़कर चालाक, चालाकी, सफ़ेद, सफेदी, गरीब, गरीबी, अमीर, अमीरी। अन्य, खट्टा, खटास, मीठा, मिठास, स्वस्थ, स्वास्थ्य, हरा, हरियाली, प्यास, प्यासा, भूख, भूखा, विद्वान, विद्वत्ता, बुद्धिमान, बुद्धिमत्ता, आलसी, आलस्य, युवा, यौवन। ग, क्रिया से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। क्रिया, भाववाचक संज्ञा, क्रिया, भाववाचक संज्ञा। आई प्रत्यय जोड़कर लिखना, लिखाई, चढ़ना, चढ़ाई, खोदना, खुदाई, पीटना, पिटाई, कमाना, कमाई, पढ़ना, पढ़ाई, सींचना, सिंचाई, लड़ना, लड़ाई, बुनना, बुनाई, काटना, कटाई। आवट प्रत्यय जोड़कर दिखाना, दिखावट, बनाना, बनावट, थकना, थकावट, गिरना, गिरावट, सजाना, सजावट, मिलाना, मिलावट। आव प्रत्यय जोड़कर बहना, बहाव, झुकना, झुकाव, चुनना, चुनाव, बचना, बचाव। अन्य, हार, हारना, जीत, जीतना, भूल, भूलना, दौड़, दौड़ना, लूट, लूटना, छूट, छोड़ना, हंस, हंसना, उड़ान, उड़ना, झगड़ा, झगड़ना, मेल, मिलना। घ, सर्वनाम से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। सर्वनाम भाववाचक संज्ञा। अहम अहंकार, अपना अपनापन, मम ममता, सर्व सर्वस्व। अड़ अव्यय से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। अव्यय भाववाचक संज्ञा। समीप समीपता, निकट निकटता, शीघ्र शीघ्रता।
कुछ संज्ञा पद प्राणीवाचक होते हैं और कुछ अप्राणीवाचक। बिल्ली, गाय, मोहन, कुत्ता प्राणीवाचक हैं और तेल, दूध, तांबा, मकान, पर्वत आदि अप्राणीवाचक हैं। कुछ संज्ञाएँ गणनीय होती हैं और कुछ अगणनीय, जिन्हें गिना जा सकता है, वे गणनीय होती हैं, जैसे रुपए, कलम, कुर्सी आदि। जिन्हें गिना ना जा सके, वे अगणनीय होती हैं, जैसे हवा, तेल, आग, ममता आदि। आओ दोहराएँ। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण अथवा भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक तथा भाववाचक।